हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस क्लास में, जिसमें आज आपको पढ़ा रहे हैं Competitive Mathematics, जो कि आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में आने लायक क्वेश्चन होंगे, जिनको आप एक शॉर्ट टाइम में कर पाएंगे। क्वेश्चन तो आप कर लेंगे, चाहे addition हो, multiplication हो, सब्ट्रैक्शन हो, किसी के भी हो कर लेंगे, लेकिन होता क्या है कि आप कितने जल्दी कर पाते हैं। केवल देखा यह जाता है किसी सवाल को आप कितने सेकंड में सॉल्व कर पाते हैं। तो कुछ ऐसे हम यहाँ पर आपको ट्रिक्स बताने वाले हैं जिससे किसी क्वेश्चन को addition या multiplication को आप, आप शॉर्ट टाइम में कर पाएंगे। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा eight plus eighty eight plus triple time eight plus four time eight plus five time eight. अब ये addition करने के लिए कहा गया, तो क्या कोई इस addition को कर नहीं सकता? आप क्लास टू के बच्चों को भी अगर आप दे देंगे तो ये addition कर लेगा। लेकिन यहाँ क्या है कि हम एक बहुत कम समय में क्या इस addition को कर पाएंगे, देखना ये है। तो कम समय में करने के लिए आपको करना क्या है, आप ये देखिएगा ये सीरियल्स हैं, वन, वन बार एट है, फिर टू बार, थ्री बार, फोर बार, फाइव टाइम्स है। तो इसको एक शॉर्ट टाइम में करने के लिए हम क्या करेंगे, एट का यहाँ इसमें पॉइंट नहीं लगा हुआ था, वन से लेकर के फाइव तक आप एक गिनती लिखेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि एट लास्ट फाइव टाइम्स तक है, तो हमने one two three four five तक लिखा। और अब आप इसमें एट का Multiply कर दीजिएगा, तो एट फाइव जा फोर्टी, एट फोर जा थर्टी टू और फोर थर्टी सिक्स, एट थ्री या ट्वेंटी फोर और थ्री ट्वेंटी सेवन और एट टू या सिक्सटीन और टू एटीन, कैरी वन और एट वन या एट वन नाइन। तो इस प्रकार से आप एक बहुत कम दिए गए समय में इसको कर सकते हैं। और वैसे आप इनका addition करते रहते थोड़ा समय लगता है। तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार से अगर इसमें पॉइंट ना गिवन हो तो आप जो काउंटिंग लिखेंगे, जो गिनती लिखेंगे वन से लेके फाइव तक लिखेंगे। अगर यहाँ पर सिक्स टाइम होता है इसी प्रकार से one time, two time, three time, four time, five time, six time होता, तो यहाँ पर हम one two three four five six तक लिख करके एट का Multiply कर देते। अब देखिएगा सेम वे नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या किया गया, इसमें पॉइंट लगा दिया गया है। तो आपको क्या करना, सेम इसी तरीके से करना है, लेकिन जब पॉइंट लगा हुआ हो तो आप जो ये रिवर्स, आप जो गिनती हमने वन से लेके फाइव तक लिखी, आप इसे रिवर्स काउंटिंग में लिख दें। जैसे आप लिख देंगे इसको फाइव फोर थ्री टू वन, क्योंकि एट उसी प्रकार से one time, two time, three time, four time, five times है, तो हमने रिवर्स काउंटिंग लिख दी इसकी। अब आप इसमें एट का Multiply कर दीजिएगा, तो जैसे ही एट का Multiply करेंगे तो ये हो जाएगा एट वन या एट, एट टू या सिक्सटीन, एट थ्री या twenty four one five, eight four या थर्टी टू और two thirty four, carry three, eight five या फोर्टी थ्री फोर्टी थ्री। लेकिन इसमें लास्ट टाइम डिजिट कितने हैं, पॉइंट के बाद फाइव डिजिट है, तो आप यहाँ पर one two three four five यहाँ पर पॉइंट को प्लेस कर देंगे और ये addition हो जाता है। तो इस प्रकार से आप ऐसे सवालों को कर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट इसमें क्या है।
नेक्स्ट देखिएगा ये multiplication है। अब ये Multiply 92 का हमें 93 में करना है तो क्या इस Multiply को किया नहीं जा सकता? सब कर सकते हैं इस Multiply को। तो जब ऑप्शन आपको गिवन हो तो एक तो आप डिजिट डिजिट सम से कर सकते हैं, इनका डिजिट सम क्या है वो कर सकते हैं। डिजिट सम इनका सिक्स हो रहा है तो सिक्स से कर सकते हैं, या लास्ट डिजिट इसका टू है वहाँ से कर सकते हैं। और एक बेसिक मेथड है, आप इसको जैसे Multiply हमने छोटे क्लासों में करना सीखा वैसे कर सकते हैं। और यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक नई तरीके से आप सीखेंगे। जैसे ये देखिएगा, ये नंबर हंड्रेड से एट कम है तो माइनस एट, और ये नंबर दोनों ही नंबर हंड्रेड से कम है तो सौ को आधार मान के हम करेंगे, hundred as a base, hundred को बेस मानते हुए करेंगे, और ये माइनस सेवन है तो आप देखिएगा इनका Multiply करेंगे, माइनस एट और माइनस सेवन का जब Multiply करेंगे तो प्लस का फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, तो हम यहाँ प्लस का फिफ्टी सिक्स रख देंगे, माइनस माइनस का Multiply प्लस हो गया। अब आप देखिएगा इनका addition, इनका addition कितना हो रहा है, इनका addition हो रहा है माइनस का फिफ्टीन, तो माइनस का फिफ्टीन हंड्रेड से कम कर देंगे तो ये हो जाएगा एट्टी फाइव, ये इनका Multiply हो जाता है। इसी प्रकार से सेकंड, ये भी देखो दोनों ही संख्याएँ सौ से कम है, ये है माइनस टू और ये नंबर है माइनस फोर, इनका Multiply करेंगे तो एट आएगा प्लस का, लेकिन हमें टू डिजिट में नंबर वो चाहिए, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर जीरो एट करके लिखेंगे। और इनका addition देखिएगा फोर और टू का addition हो जाएगा सिक्स, तो हंड्रेड से आप सिक्स करके जब कम करेंगे तो यहाँ लिख देंगे नाइन्टी फोर, हो गया Multiply बहुत कम समय में। इसी प्रकार से ये देखिएगा दोनों ही नंबर हंड्रेड से कम है, ये फिफ्टीन कम है माइनस का और ये माइनस का एट, तो एक तरीके से आप देखिएगा ये इनका Multiply जब करेंगे तो प्लस का पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस यानी फिफ्टीन एट या वन हंड्रेड ट्वेंटी, एक सौ बीस होते हैं। तो करना क्या है आपको, यहाँ पर एक सौ बीस नहीं लिखना है, हम क्या करेंगे ट्वेल्व लिख देंगे, वन लगेगी कैरी, सॉरी ट्वेंटी लिख देंगे, वन कैरी मानी जाएगी, ये वन कैरी मानी है, इसको हटा दे रहे हैं यहाँ से, वन कैरी, क्योंकि वन हंड्रेड ट्वेंटी आ रहा है तो वन हंड्रेड ट्वेंटी का हम ट्वेंटी लिखेंगे, वन को कैरी मानेंगे। आप देखिएगा इनका addition देखिएगा, addition हो रहा है ट्वेंटी थ्री, माइनस का ट्वेंटी थ्री है तो हंड्रेड से कम कर देंगे, जब माइनस के ट्वेंटी हंड्रेड से जब ट्वेंटी थ्री कम करेंगे तो बचेंगे सेवेंटी सेवन, लेकिन एक कैरी हमारे पास पड़ी है तो सेवेंटी एट, तो ये हो जाएगा फाइनली सेवेंटी एट और ट्वेंटी। इस प्रकार से किया जा सकता है इसको। नेक्स्ट है, अब ये दोनों नंबर हंड्रेड से अधिक हैं, हंड्रेड को आधार मान के करेंगे, ये प्लस टू है हंड्रेड के साथ और ये प्लस थ्री है हंड्रेड, थ्री है हंड्रेड के साथ, तो इनका addition करेंगे थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, तो जीरो सिक्स लिखेंगे और इनका Multiply करके रखेंगे। जब addition करेंगे तो ये फाइव आ रहा, प्लस का फाइव आ रहा, तो हंड्रेड के साथ addition करेंगे वन जीरो फाइव, In the same way ये प्लस सेवनटीन है और ये प्लस सेवन, इनका Multiply करेंगे सेवनटीन सेवन या वन हंड्रेड नाइनटीन, यानी सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। तो एक सौ उन्नीस की हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर नाइनटीन ही लिखेंगे और वन हो जाएगी कैरी। अब इनका addition देखिएगा कितना हो रहा है, सत्रह और सात का addition twenty four, twenty four और हंड्रेड के साथ जब ट्वेंटी फोर का addition करेंगे, क्योंकि दोनों प्लस के हैं तो हंड्रेड के साथ addition करेंगे तो एक सौ चौबीस हो जाएंगे और एक कैरी एक सौ पच्चीस Multiply. ये नंबर प्लस फाइव है और ये नंबर प्लस एट है, इनका Multiply करेंगे तो चालीस आ जाएगा और इनका addition करेंगे तो हो जाएगा तेरह, हंड्रेड के साथ तेरह का addition करेंगे तो वन हंड्रेड थर्टीन। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से Multiply किए जा सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन उसमें जो कॉन्सेप्ट लग रही है वो ये है, अगर यूनिट प्लेस के नंबर का सम टेन हो और टेंस प्लेस सेम हो तो Multiply कैसे करते हैं। देखिएगा सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और इनमें एक फाइव का अगला नंबर, फोर का अगला नंबर होता है फाइव, फोर फाइव या ट्वेंटी हो गया Multiply. फिर समझिएगा एक बार इस सवाल को, जैसे यूनिट प्लेस के डिजिट जो है उनका सम टेन हो रहा है तो इनका Multiply करके आप रख देंगे और ये नंबर सेम होने चाहिए। तो इस ये नंबर सेवन और सेवन से नेक्स्ट नंबर जो आता है कॉन्स्क्यूटिव नंबर वो होता है एट, सेवन एट या फिफ्टी सिक्स। देखिए इनका सम टेन हो रहा है तो सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और ये नंबर सेम है तो इस इसका नाइन का कॉन्स्क्यूटिव नंबर होता है टेन, टेन नाइन या नाइन्टी, ये Multiply हो गया। नेक्स्ट है, इसमें भी देखिएगा यूनिट प्लेस का जो जो नंबर है उनका सम टेन हो रहा है तो सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर और यहाँ सेम नंबर है तो इसका कॉन्स्क्यूटिव नंबर टेन का कॉन्स्क्यूटिव नंबर होगा इलेवन, इलेवन टेन या वन हंड्रेड टेन। अब देखिएगा किसी नंबर में ट्वेंटी फाइव का Multiply करना हो तो हम क्या करेंगे, एक और तरीके से भी कर सकते हैं, जैसे sixteen into hundred upon four लिख सकते हैं। तो देखिएगा फोर फोर से फोर से सिक्सटीन फोर टाइम्स कैंसिल हो गई, ये आ गया हमारा फोर हंड्रेड। अगर ट्वेंटी फाइव का Multiply करना हो तो इस प्रकार से भी कर सकते हैं। कभी कभी क्या होता है ये नंबर जो होता है फोर की टेबल में आ रहा होगा तो करना आसान हो जाता है। इसी प्रकार से अगर हमें 125 का Multiply करना हो किसी नंबर में तो हम क्या करेंगे, वन थाउजेंड को आप एट से डिवाइड कर दीजिएगा, तो वन थाउजेंड को एट से डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव ही आएंगे, तो ये इससे फोर टाइम्स कैंसिल हो रहा था, ये फाइनली आ गया फोर थाउजेंड। देखो यहाँ से करना आसान था, हमने बहुत कम समय में कर पाया। तो इस क्लास में इतने सवाल थे, आपको addition और multiplication की हमने कुछ कॉन्सेप्ट समझाई, आशा करता हूँ आपने समझ पाया होगा। अगर आपने समझ पाया तो हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको ये क्वेश्चंस कैसे लगे। That's all, जय हिंद, जय भारत।